इस वीडियो में आपको उताँगो UPSC के परपरेशन में, पेडलिम्स के जो क्वेस्चन्स होते हैं, उनका सल्यूशन्स, यानि प्रिवीस एर क्वेस्चन पेपर के सल्यूशन्स, टॉपिक वाइस के लिए सबसे बैस्ट बुक कौन सी है, इससे बड़ी आपको साहिद मार्क कोई जरो होते नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो यह है इस बुक का फ्रेंट जिस पर लिखावगा UPSC के पछले 25 साल के IAS और PCS के लिए, प्रेलिम्स के लिए टॉपिक वाइस शर्यूशन पेपर, यानि पेपर बन और पेपर दू पेपर दू एट टॉपिक, उनमें से पांच टॉपिक यहां पर दे रखें, A, B, C, D, A आपका history of India है, second आपका geography है, third आपका Indian polity है, and fourth आपका economics है, fifth आपका general science or ecology है, इसको आप environment भी कह सकते हैं, environment भी इसमें include है, यह पांच टॉपिक इसमें आ जाते हैं, उसके आदम प्रेलिम्स के 8 टॉ पर टू होता है, C set उसके लिए है, यह आपका प्रेलिम्स के लिए, वन के लिए था, यह प्रेलिम्स के second पर पर C set के लिए है, जिसमें आपका C set आई था, general knowledge है, यह current अफेर है, इसको आप पढ़ें ना, क्योंकि यह knowledge दे रखें, only उसको छोड़ सकते हैं, यह इस book का सबस यह काफी अच्छी चीज है, अब यह इसका interface है, जो आपका preface बोलते हैं, जो introduction कहलाता है, इसमें general information है, और यह आपके general information है, थोड़ी age से related, यानि इसमें जो एक information, एक UPCS parent के पास होनी चाहिए, वो सारी चीज़ में दे रखी है, यह सारी चीज में दे रखी है, यह सारी में PCS का exam कितने time में होता है, पिलिम्स का कब होता है, जैसे means का अब तो five day का होता है, और पिलिम्स का जो syllabus है नीचे, आप इसको देख सकते हैं, शायद आपको देख रहा हूँ, या थोड़ा आपको, मैं कोसिस करिए, पूरा आपको अच्छे से दगाई दे, जितनी अपन फॉर्म में दे रखे हैं, और नीचे, अगर आपको बार कर आप समझे में हैं, तो marks दे रखे हैं, कि किस year में, 2013, 14, 15, 16, 17, उस year में कितने marks के कितने questions आए हैं, ये questions हैं, और उनका marks हैं, अब आप इस चीज़ से अंदाज आ सकते हो, ये यतना dark कर रखे हैं, वो इसे ने बत गई, जो ज़्यादा variation किया है, वहाँ पर इसने highlight किया इस चीज़ को, जो मैंने highlight किया है, ये काफ़ important चीज़ है, अब नीचे ये देखिए, जोगरफी, जोगरफी को आपको कहां से पढ़ना, उसके लिए tips हैं, थोड़े से, उसके बाद में next page पर आते हैं, वो है आपका environment, ecology, quality, history and art and culture, जैसे मैंने आपको जोगरफी कार में होता है, कैसे या पोच करनी है, क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या छोड़ना, वो सारी चीज़ यहाँ पर दे रखी है, उसके आद में science से related है, थोड़ी से चीज, science में आपको क्या पढ़ना है, क्या प्रेंट अफेर से क किस केतने question आये है, और कितना variation हुआ है, यह highlight यहाँ पर दिया नहीं थे, लेकिन मैंने आपको दिख रहा होगा, कि 5 question, लेकिन 16 में, फिर 10 marks हो गए, उसके बाद में से marks और यह काफी अदा variation हुआ है, और कहीं पर पिलकुल दिया नहीं है, तो आप इस चीज को book को देख के स साब से और आपके year के साब से सारी दर्खा है, और यहाँ पर आपका means का syllabus है, वह आपका पहले prelims का था, यहाँ पर means का है, means में आपका, यह पहला तो आपका English का है, जो combustory होता सबके लिए, second आपका Indian language का है, जो आपके 24 और 22 language होती है, नीचे आपका essay का है, essay आपका दाइस माक्स का होता है, फिर आपके GS1, GS2, यह आपको उस वाले पेज़ पर GS1 है, यहाँ पर सपेस पर दिखाता हूँ GS2, जैसे आपको दिख रहा होगा, पॉलिटी, गवर्नेंस, सोसल जस्टिस, आप इस चीज को समझ सकते हैं, यह देखिए, आपको और दगाउं ठीक से, आप फिर आपको इसको ठीक से पढ़ेंगें, तो आपको इसको क्लारीफाय कर लेंगें, कौन से टॉपर किस लिवस से है, जैसे मैंने यहाँ पर सारे कर रखें के लिए, अगर आपको वीडियो समझ में नहीं आ रही हो, तो वीडियो को थोड़ा पॉस कर करकर आप देख सकते ह मैंने आपका टाइम बचाने के लिए वीडियो को शॉर्ट बनाया थोड़ा, क्योंकि आप जल्दी यल्दी स्किप करके जाते हैं, तो आप इसकिप ना करें चीज के लिए, अब कट आफ देर के इंटर्वियो में कितनी कट आफ होनी चाहिए उसको इसको पढ़ाते हैं, म वेटर बरें बता सकते हैं, उन्होंने यहां पर प्लट्स दिये हैं, बताया कि कैसे इसको पढ़ना है, तो इस सारी चाहिए कैसे उकलोजी को कवर करना है, अब बात करते हैं, जैसे हमने एक एनसे अन टेश्टी का टॉपक उठा लेते हैं, पिछले तेश्टी में जितने गोश्ट्री में वे जेतने बताते हैं, इसलिए में अपसे कहते हूं, प्रिवी यापसे क्वेश्टनि पर पढ़ना बजरूरी है, हर वीडियो में आपको यूपय से सीरीज की हर वीडियो बताया है कि यह पिसे सीरीज में आपको हर वीडियो मताया कि प्रीवेस सी एक पॉशन पर पर पुढ़ना है कि तना जारूरी है अब सब्सक्राइब बोटाता है देखे यह वर्ड पॉलिटिकल अब इसमें सारी चीज यही पर है आपको यह दे रखे है इस बुक का सबसे important segment एक ये भी है कि देखे जो पहले मैंने आपको बताया था कि कैसे ऐसे पढ़ना है वो इसने पीछे दे रखा है तो ऐसे पिछले 25 साल के साधी साल के हैं वो पिछले 23 साल के इसने दे रखे हैं उन मैंसे कौनकों से ऐसे आए हैं किस टॉपिक पर आए हैं क कैसे पढ़ना है वो सारी चीज इसने clear कर रखे हैं स्वीट इस बुक में अब अब यह है कि आपको ऐसे की answer writing strategy कैसे आनी चाहिए ऐसे आपको कैसे लिगना है वो सारी चीज है और उपर से यह देखे जैसे एक topic ले ले लेते हैं यह आपका है 1993 से लेकिट उदाव इसने पहले topic है यह democracy administration society and culture इसमें कितने topic आये हैं उनसे related जितने ऐसे आये सारे दे दिया है यहां पर economy और development से related जैसे growth and development का है इससे related years भी दे रखे हैं किस year में कौन सा ऐसे आया है तो वो सारी चीज ने clear करके दे रखे हैं अब इसका one of the best important और सबसे important segment इस book का यह है कि यह देखे मेंस के जो syllabus है मेंस के questions हैं वो मेंस के questions किस year में आये उनका बार ग्राफ दे रखा है और कहां पर बड़े हैं कहां पर घटे हैं पूरा बता रखा है उसके बार में यह से नीचे आपको दिख रहा होगा history art and culture यहां प आये हैं तो आप इनको देखे अंदा जाला सकते हैं कि मेंस में कैसे question पूछ जाते हैं आपको यहां पर पता दो यह से पॉलिटी पढ़ लेते हैं तो पॉलिटी आपको थोड़ा idea होगा तो आज समझ सकते हैं यह बार ग्राफ दे रखें किसी एर में कौशन आये हैं अब जो इस book को काफी best बनाती है काफी बढ़िया बनाती है इसलिए यह book मुझे काफी अच्छे लगी में इसको काफी standard book जो हैं जो standard book हम पढ़ते हैं उनसे काफी best मानता हूं उसको यह book हमें guide करने जा रही है और यह हमको guide करके बताएगी कि आखेर हमें पढ़ना कैसे हैं क्या आप्रोच करनी है क्या अप्रोच अप्रोच अटनी है साथ चीज आपको उता है तो सारी चीज इसने एक static वे में detailed solution में बताया है तो आप इस चीज़ को देखके समझ सकते हैं साथ चीज में clear कर दी है मैं आप सो मियद करता हूं वीडियो आपको पसंद आयो तो वीडियो क के पर आपको सबसे अधर important होते हैं तो आप इस जिए को समझेए और रही बात पैसोंगे तो मैं आपको link description में दे दूँगा औरकर अगर अमारी उचेनल की YPC Series नहीं देखी, जिसमें Zero Level से आपको preparation की tracking बूदी कि बताया गाए है, तो उस वीडियो को जरूड देखे हैं, तो चाहँ एक एक क्लियर पे कि गए हैं, वीडियो को जरूड देखें, तो उस सीरीज के सारी वीडियोज को जबूर देखें, इसके सारी वीडियोज को आपकरते हैं, जय हैं